Class 3, Subject Science First lesson है आपका Living and Non-Living Things तो इसमें हमने पेज नमबर 10 तक हमने complete कर लिया उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं पेज नमबर 11 पे तो आप देख लिजे ये आपके लिए ही है करने के लिए अच्छा सा कुछ है In the following table, column A contains, parents and column B contains babies fill the same color in column A with matching baby in column B इस side आपको देख लिजे आपको क्या दिया गया है इस side है कुछ babies है और कुछ mummies हैं parents हैं, तो देख लिजे parents A option में parents हैं और B में babies हैं तो हमने क्या करना है जैसे कि first picture देख लिजे आप एक puppy, एक doggy है और इस picture में आपना उसका baby ढूणना है तो इसके picture में उसका baby है doggy का baby 1, 2, 3, B column B में देख लिजे third picture में puppy है तो हमने क्या करना है इनको match करना है with same color जहां पे देखे doggy में एक circle है और baby में एक box है तो हमने क्या करना है अगर हम doggy के circle पे black color करेंगे तो हमने same color करना है puppy के box में तो हम अगर black करते हैं इधर doggy तो हमें puppy का box भी black करना है उसके second picture में एक hand बना हुआ है A में और B में देख लिजे हमें chick ढूणना है तो chick बना हुआ है आपका सबसे उपर column B में सबसे top में chick है तो हम कर देते हैं hand में yellow color circle पे और box में कर देते हैं chick के yellow color तो आपने A side के और उसके matching पे same color fill करना है तो इधर cat है इधर kitten है इधर lion है तो इधर cub है तो आपने mother और baby पे same color करना है box पे तो यह आप खुद करेंगे अपने आप आगे बढ़ते हैं page number 12 make a make a list make a list of five living things and five non-living things in and around your home एक side दिया है आपको living things मतलब जिसमें जीवन है और एक side दिया है आपको non-living things मतलब जिसमें की जीवन नहीं है तो देख लिजे picture भी दी हुई है आप picture से भी कर सकते हैं and around your home और अपने घर के आज अपने घर के चारो तरफ आपको जो कुछ भी नजर आता है living things आप वो यहाँ लिख सकते हैं one two three four five और non-living things आपके घर में बहुत सारी चीज़े होंगी non-living things आप उसको भी इस पे लिख सकते हैं जैसे मैं आपको बता देती हूँ living things में आप लिख सकते हैं जैसे की हमें अपने घर के आसपास हमारे घर में doggy तो dog लिख सकते हैं हम बाहर बैठे रहते हैं कभी शाम को तो हमें आसमार में bird नजर आती है baby नजर आते हैं हमें man, woman बहुत सारी चीज़े हैं living things तो आप वो इसमें fill करिएगा और non living thing तो हमारे घर में बहुत सारी चीज़े होती हैं जैसे टीवी हो गया fan, table, chair pen, pencil, box copy, bag बहुत सारी चीज़े हैं तो आप notice करिएगा अपने घर के आसपास, घर में घर के बाहर और living thing और non living thing में उसको आप fill करिएगा अब इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे इसी में ही नीचे 12, page number 12 में ही सबसे last आपको दी गई है एक exercise है take the correct answer तो ध्यान से सुनिए one है living things, जिसमें जीवन है, तो पहला option है, reproduce do not reproduce reproduce मतलब होता है जन्म देना, तो living things जो होती है, वो reproduce करते है do not reproduce नहीं करते है, तो क्या होगा सही option है आपका reproduce, जो living things होते है वो reproduce करते है, बच्चों को जन्म देते है second देखिए a cat gives birth to जैसा कि आपको पता है कि एक cat जो होती है उसका baby क्या कहलाता है या वो किसको birth देती है, जन्म देती है एक chick को, या फिर एक kitten को, तो a baby cat is a kitten तो baby cat का baby होता है kitten, तो हम kitten पे सही का निशान लगाएंगे third देख लीजिए all man made things are जो हम man होते हैं इंसान जो है वो जो things बनाता है वो सब things क्या होती है living things होती है या non living things होती है, जो हम बना रहे हैं तो वो non living things होती है जैसे एक man बनाता है table, chair, fan ये सब क्या है, non living things है last वारा देख लीजिए four, a puppy grows into a जो एक छोटा सा puppy होता है जब वो बड़ा हो जाता है तो वो बनता है dog या फिर plant तो वो बनता है dog तो आप dog पे सही का निशान लगाएंगे तो अभी जैसे मैंने आपको page number 11 page number 11 में मैंने आपको सबसे टॉप वाली एक exercise दी थी वो तो आप book पे ही कर सकते हैं लेकिन हाँ आप ऐसा कर सकते हैं कि आप इधर dog लिखें, इधर puppy लिखें आप इनको parents को baby से मिला के भी match the following कर सकते हैं तो page number 11 का आपने copy में करना है page number 12 का 4 वाला भी आपने copy में करना है page number 12 का ही last वाला tick the correct answer भी आपने copy में ही करना है